सो है गाइस, स्वागत है आपका आप ही के यूट्यूब चैनल Mr. Dkay में। एंड आज हम जिस शेयर के बारे में बात करने जा रहे हैं वह एनटीपीसी लिमिटेड। एनटीपीसी ने अपने क्वार्टर रिजल्ट्स जारी कर दिए हैं और उसके साथ साथ आप देखोगे कंपनी ने जो है अभी इंटरिम डिविडेंड की भी अनाउंसमेंट की है। तो चलिए फटाफट देखते हैं क्या डिविडेंड की अनाउंसमेंट की है और जो है रिजल्ट्स कैसे आते नजर आए और यहाँ से क्या स्टॉक के अंदर एक आने वाले टाइम में अच्छी रेगुलर तेजी बनते नजर आएगी या फिर नहीं। तो चलो फटाफट देख लेते हैं। पहले हम डिस्कस करते हैं डिविडेंड के बारे में। तो यहाँ पर आप देखोगे कंपनी ने जो है अभी डिविडेंड की जो अनाउंसमेंट की है वो देखोगे 42.50% की, यानी कि चार रुपये पच्चीस पैसे पर इक्विटी शेयर से कंपनी ने डिविडेंड की अनाउंसमेंट कर दी है। इंटरिम डिविडेंड कंपनी देने जा रही है। इसकी डेट अभी अनाउंस नहीं हुई है, जैसे ही इसकी डेट अनाउंस हो जाएगी वो भी आपके साथ जो है अभी शेयर कर देंगे। सॉरी, यहाँ पर आप देखोगे जो डेट है वो भी अनाउंसमेंट होती है नज़र आई है। यहाँ पर आप देख the date of payment of dividend shall be February 24। चलो फटाफट से अब इसके क्वार्टर रिजल्ट्स भी हम जो ना देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देखोगे स्टैंड लोन रिजल्ट्स दिया गया है, लेकिन हम बात करेंगे इसके कंसोलिडेट नंबर्स को लेकर। तो चलो फटाफट हम जो है ना इसके कंसोलिडेट नंबर्स निकाल लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप देखोगे भाई नाइन मंथ एंडेड और जो ना क्वार्टर एंडेड रिजल्ट्स दिए गए हैं। टोटल वैल्यू जो दी गई है ऑल फिगर इन रुपीज़ करोड़ में दे रखी है। चलो फटाफट देखते हैं। तो यहाँ पर आप देखोगे टोटल इनकम या टोटल रिवेन्यू जो हमें देखने को मिल रहा है अब की बार वो है चवालीस हज़ार नौ सौ नवासी करोड़ के, प्रीवियस क्वार्टर में चालीस, चवालीस हज़ार छः सौ इक्यासी करोड़ के रिवेन्यू थे। तो प्रीवियस क्वार्टर से रिवेन्यू में एक अच्छी जंप देखने को मिली है। वहीं अगर बात करें नाइन मंथ एंडेड की तो वहाँ से भी हमें जो है भाई इनकम में एक अच्छी खासी जंप देखने को मिल रही है। तो ओवरऑल आप देखोगे इनकम में एक अच्छी जंप आई है। वहीं अगर बात करें इसके एक्सपेंसेस को लेकर यानी टोटल खर्चे, तो अब की बार जो टोटल एक्सपेंस रहे हैं वह सैंतीस हज़ार सात करोड़ के प्रीवियस क्वार्टर में चालीस हज़ार करोड़ के थे। तो प्रीवियस क्वार्टर से एक्सपेंस में गिरावट है, ये अच्छी बात है। एक्सपेंसेस में गिरावट है और आप देखोगे जो इसका इनकम है वो हमें बढ़ते नज़र आया है। तो अब की बार जो इनकम है ना वो इसके एक्सपेंस से बहुत ज़्यादा है, इसका मतलब कंपनी को फिर से प्रॉफिट हुआ है। तो चलिए देखते हैं भाई कितना प्रॉफिट हुआ है। तो प्रॉफिट फॉर द पीरियड अगर मैं बात करूं तो अब की बार जो प्रॉफिट हमें देखने को मिल रहा है वो है भाई अड़तालीस सौ चौवन करोड़ का, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में चौंतीस सौ सत्रह करोड़ का प्रॉफिट था। तो प्रीवियस क्वार्टर से प्रॉफिट में एक शार्प जंप हमें देखने को मिला है। वहीं अगर बात करें इसके नाइन मंथ में तो वहाँ पर भी हमें जो ना प्रॉफिट में एक अच्छी खासी जंप देखने को मिल रही है। तो ओवरऑल प्रॉफिट में जंप आया है। एक्सपेंसेस में आप देखोगे भी प्रीवियस क्वार्टर से कम रहे हैं। और इनकम की बात करें तो प्रीवियस क्वार्टर से इनकम भी काफ़ी ज़्यादा देखने को मिली है। तो क्वार्टर रिजल्ट्स काफ़ी शानदार आते नजर आए हैं। ईपीएस की बात करें यानी अर्निंग पर शेयर, तो यहाँ पर आप देखोगे जो ईपीएस हमें देखने को मिल रहा है वो इस लेवल पर आप देखोगे लगभग चार रुपये तिरानवे पैसे, प्रीवियस क्वार्टर में तीन रुपये चवालीस पैसे। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। And thank you for watching the video.